रानो जी महराज ने उस समय उस काल में, कालखन में उज्जैन को प्रगती और विकास के रास्ते में ले जाने का एक प्रण और सप्लिया था और महांकाल मंदिर की स्तापना, जिस इलतुत मिष्णे 1125 में उस महांकाल मंदिर को पूर्ण तरीके से नश्ट कर दिया था आज जो महांकाल मंदिर में हम लोग दर्शन करते हैं मेरे पूरवर्ज रानो जी महाराज के द्वारा ही स्तापित महांकाल मंदिर में हाज हम लोग दर्शन करने के लिए उपस्तित होते हैं जैसे काशी में ज्यानव्यापी कुए में लिंग को फिका गया था वैसे ही महांकाल का लिंग को कुए में रखा गया था और रानो जी महाराज महारा महांकाल का मंदिर स्तापित किया मादो महाराज प्रथम ने विकास और प्रगती का मारग उज्जेन के लिए प्रशस्त किया और केवल अधोसनरचना नहीं, पानी की योजना शिपरा नदी के लिए उज्जेन के लिए बनाई, सडकों का अधोसनरचना की पूरी एक जाल बिछाई, और उसी के साथ पहला देश का S.E.Z, केवल 1990 में हम लोग S.E.Z एक्सपॉर्ट जोन की बात सुनते थे, पर मादव माराज ने 1.500 वर्ष पूर मादव गंज में Free Trade Zone की शाथ की थी उज्जेन में, और आज मुझे बड़ा गर्व है कि हमारे प्रदेश के नेत्रित्व, मौन यादव जी ने एक Regional Tree Conclave और Trade Fair की स्थापना वहां की है, ताकि उज्जेन में अध्यात्मिक शक्ती भी उज्जेन की संभावनाएं अपार हैं, महांकाल लोक स्थापित होने के बाद, प्रदेश की उन्नती के साथ भी हमारा उज्जेन का शेत्र जुडबाए, और इसलिए जो ट्रेट फैर की शुरुवात आज की जा रही है, ग्वालियर मेला के तर्स पर, मैं शुक्र गुजार हूँ मौन यादव जी का, उन्होंने ग्वालियर मेले के गुड़ प्रैक्टिस को देखकर उज्जेन में मेला की शुरुवात की, और ये एक बहुत महत पूर्ण कदम केवल उज्जेन के लिए नहीं, केवल मालवा के लिए नहीं, पूरे प्रदेश के विकास और प्रगती के लिए, जो आज मेला का उद्गाटन उज्जेन में होरा है, और अर्पित करना चाहता हूँ कि 50% टैक्स का रीबेट मोहन यादव जी ने उज्जेन क मेला में भी दिया है, इससे बिक्री बहुत बड़ेगी, अभी गौलियर के ट्रेट फेर में करीब करीब 2000 करोड का की बिक्री हुई है, और मुझे विश्वास है कि उस रेकॉर्ड को भी हम लोग उज्जेन के वाले दिनों में तोड़ेंगे, इसका मुझे पूरा धन्यवाद अर्पित करना चाहता हूं मोहन यादवजी को, कि इतना अच्छा सकात्मत कदम लेकर प्रदेश का ट्रेट फेर उज्जेन में भी स्तापित किया है, रीजनल इंडस्ट्री, कॉनक्लेव के आधार उपर, हमारा प्रदेश, अवसरों और कावनाओ का प्रदेश और हमारा ये पूरा मालवा बेल्ट केवल कृशी के शेत्र में नहीं है, कृशी के शेत्र में तो एक नया रेक्ट मोहन यादव जी ने स्तापित किया है, जो राजिस्थान सरकार के साथ मिलकर, नदियों की लिंकिज की योजना के आधार पर, मध्यप्रदेश के तजिलों को करीब करीब चार लाक हेक्टेर की सिचाई कोटा से शुरू होते हुए पूरा गौलियर चंबल से मालवा तक, उन्होंने अपने 90 दिन के कारेकाल में रचा है, मैं उनको अपने दिल के गहराईयों से धन्यवाद अर्पित करना चाहता हूँ और उनको बदाई देना चाह काम पिछले 30 साल से रुका हुआ था, पिछले 60 दिनों में इन्होंने राजसान के मुख्यमंत्री और गजेन सिंग जी के साथ मिलकर उसका हल निकल आया, उसका समधान निकलवाया, और कृशी के साथ उज्जैन में फार्मा, इंडस्ट्री, टेक्स्टाइल्स की भी आपार समभावना है, आज इस रीजनल इंडस्ट्री कॉंक्लेव में जुड़े हुए सभी ओध्योग पतियों को भी मैं आमंत्रित करना चाहता हूं, कि आईए हमारे उज्जैन, ये धार्मिक नगरी है, पर व्यापार की भी नगरी है, ओध्योग की भी नगरी है, इंदौर से कर है, और मुहतर जी और हम मिलकर उज्जैन में नई संभावना है, जो भी हम लोग कर पाएं, हम लोग करने के लिए कटे ब्रिद्ध और संकलिप्थ हैं, और मुझे विश्वास है कि आने वाले दिनों में मध्य प्रदेश में भारती जनता पार्टी की सरकार, मुख्य मंत्र मंत्री जी की नित्यत में, प्रदान मंत्री जी की नित्यत में केवल इंदौर नहीं, लेकिन उज्जैन भी मिनी बॉम्बे बनने जाएगा आने वाले दिनों में, इसका मुझे पूरा विश्वास है, जहां रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव हो रहा है, वहीं विक्रम उ था उनके द्वारा, और उसी तार्तम्य में विक्रम उत्सव महुत्सव उज्जैन में भी मनाया जा रहा है, यहां केवल कला, नित्य, संगीत, हमारे संस्कृती का प्रदर्शन केवल नहीं होगा, लेकिन आसपास के राज्यों के केवल नहीं, लेकिन जो मुझे सूचना मि है, एशिया, साउत्रिका, दक्षिन अमेरिका की संस्कृती की कला और नित्य का भी प्रदर्शन होगा, तो यह मालवा का एक हमारा विक्रम उत्सव महुत्सव है, यह पूरे विश्व का विक्रम उत्सव महुत्सव है, और मैं बदाई देना चाहता हूँ मोहन यादव जी से बदाई देना चाहता हूँ, मुख्यमंत्री जी को धन्यवाद करना चाहता हूँ, हमारा उज्जयन बड़े, आगे बड़े और इसमें हमारे तरफ से भी, हमारी चर्चा दिन और रात मुख्यमंत्री जी से हो रही है, विकास प्रगती के संभावनाओं को हम